हरे किष्णा मेर अजद कृष्ण दास आपका स्वागत कलता हूँ रस्तु थे भगवद गीता के दस्वे अध्याय का बार्वाश्लोग अर्जुन दुवरा श्री क्रिष्ण की स्थूति अर्जुन वाज परम ब्रह्म परमधाम पवित्रम परम भवान पूर्षम शाष्वतम दिव्यम आदि देवं अज़म विभूँ अर्जुन ने कहा आप परम भगवान परम धाम परम पवित्रग परम सत्य हैं आप नित्य दिव्यद आदि पुरूश जन्मा तथा महंतम हैं नारद, असित, देवल तथा व्याज जैसे समस्त महमुनी आपके विशे में इस सत्य की पुष्टी करते हैं और अब आप स्वयम उसे इसकी घोषणा कर रहे हैं है क्रिश्ण आपने जो कुछ कहा है उसे पुरूप से मैं सत्य मानता हूँ है प्रभू ना तो देवता और ना असूर ही आपके वेक्तित्रों को समझ सकते हैं भवान से पुण रूप से भवद गीता सुने के बाद अर्जों ने श्री कृष्ण को परम भ्रम स्विकार कर लिया सभी जीव भ्रम है परंतु पून पूशोत्तम भगवान शी कृष्णर परं भ्रम है वे परं धाम है वे सभी जीवों के परं आश्रे है परं धाम है वे परं पवित्र है वे सभी भोतिक कलमशों से भोतिक अशुद्यों से रंजित प्रभावित है वे पुरुष परम पुरुष हैं, वे परम भोक्ता हैं, शाश्वतम भग्वान नित्य सनातन हैं, अजन वे अजन्मा हैं, विभूम वे महंतम हैं, वे दिव्य हैं कोई यह कह सकता है कि अर्जुन श्री कृष्ण के मित्र थे और वे यह सब चाटुकारिता चापलूसी के लिए कह रहे थे, परन्तु ऐसा नहीं है अर्जुन कहते हैं कि ना सिर्फ वे परन्तु महान रिश्यमुनी महापुरूष असीत देवल व्यास देव जैसे महान रिश्यमुनी भी शी कृष्ण को परम भगवान शिकार करते हैं यह सबी महापुरूष हैं जो समस्त आचारी और द्वारा स्विकार किये गए वे दिक शास्त्रों का प्रचार प्रसार करते हैं इसलिए अर्जुन कहता है कि भगवान शी क्रिश्ण उससे जो कुछ कहते हैं वहां पुम रूप से सत्य मानता है अर्जुन कहता है कि भगवान के वेक्तित्र को समझ पाना बहुत कठीन है बड़े बड़े देवता और दानव भगवान के वेक्तित्र को समझ पाने में फूल करते हैं वे उन्हें नहीं समझ पाते इसलिए मनुष्यों के लिए भगवान के भक्त बने बिना समझ पाना असंभव है इसलिए हम भवद गीता को भक्ती भाव से ही समझ सकते हैं हमें भवद गीता को भक्ती भाव से गरहन करना चाहिए किसी को या नहीं सोचना चाहिए कि वह शी कृष्ण के तूली है श्री क्रिश्ण एक सामानिय पुरुष है या मात्र एक महान पुरुष है श्री क्रिश्ण पूर्ण पूर्शोत्तम भगवान है हमें भगवद गीता को भगवद गीता के कथानुसार या भगवद गीता को पूर्ण रूप से समझने वाले अर्जुन के कथानुसार कथानुसार शी कृष्ण को भगवान कम से कम सिधान्त रूप से शी कृष्ण को भगवान सिकार करना चाहिए और इसी विनित भाव से हम भवद गीता का पूर्ण रूप से लाब उठा सकते हैं भवद गीता को पूर्ण रूप से समझ सकते हैं जो वेक्ति श्री कृष्ण को भवान स्विका नहीं करता, भवद गीता को विनमर विनित भाम से पाथ नहीं करता, उसके लिए भवद गीता का पूर्ण रूप से लाब उठा पाना, भवद गीता को पूर्ण रूप से समझ पाना असंभव है, क्योंकि भवद गीता एक महान रहसी है